हालो ग irr you welcome to our new blog तो गॉिष इस वीडियो में हम जा रहे हैं लड़ु बाबा जो कि ओड़िसा का एक फेमस सिभजी का मन्दिर है तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को दिखाते हैं लड़ु बाबा जो कि सिभजी का मन्दिर है बहुत बड़ा फेमस मंदिर है ओडिसा का वो केसा दिखता है वो केसा है चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में और ये जो लड़ू बाबा टेंपल है जो की सिभ जी का बहुत बड़ा टेंपल है ये ओडिसा का नयागड जिले में स्तीत है तो चलिए आज इस वीडियो में हम आपको घुमाते हैं तो आप लोग इस वीडियो के लिए एक लाइक का बटन जरूर दबा दीजी झालियो आपको घुमाते हैं झाल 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 तो अभी हम रास्ते में थोड़ा ब्रेक ले रहे हैं तो अभी थोड़ा रेष्ट लेके फिर हम ही यत्रा गरें और थोड़ा इधर खाना फाना भी हम खा लेंगे और खाने के बाद इधर से डारेट हम चलेंगे सिधा लड़ू बाबा मंदिर झाल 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 अभी हम आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो होटेल है वहीं पर होटेल पर आप यह खाना खाना सब खाके अभी हम निकल रहे हैं सिधा लड़ू बाबा मंदिर के लिए मिलते हैं लड़ू बाबा मंदिर में तो यह है लड़ू बाबा मंदिर शिवजी मंदिर है आप देख सकते हैं आप इस तरफ एक तालाव भी आप देख सकते हैं बहुत बड़ा तालाव है आई मरे सथ इस तरफ आओ मैं आपको तालाव दिखाता हूं आप बहुत बड़ा तालाव देख सकते हैं इस तालाव में बड़ा-बड़ा मचली भी है आप मतने इस तरफ देख सकते हैं और उदर पहाड आप देख सकते हैं कितना बड़ा-बड़ा पहाड है अर इस तालाव में आप देख सकते चलिए मंदिर का चारो तरफ घूम के देखते हैं कैसा है आप इस तरह देख सकते हैं कितने सारे कोवे इधर खा रहे हैं कुछ नीचे पड़ा है उसको खा रहे हैं आप देख सकते हैं यह तालाब इस तालाब में बड़ा बड़ा मचली भी दिखाई दे रहे हैं पता नहीं आपको दिख रहा है या नहीं आप देख सकते हैं और इसका पानी भी हरा है बिल्कुल हरा पानी है इसका और मुझे यह भी पता है आप लोग कभी यहां आ नहीं सकते तो मेरे वीडियो के जरिए आप देख सकते हैं इस मंदिर को यह लड़ू बाबा मंदिर जो कि सिभजी का मंदिर है अभी तो दो पेर का टाइम है शिभजी का मंदिर अभी बंध है कुछ देर के बाद खोलेगा तब फिर अंदर जायेंगे इस अंदर मंदिर है आप देख सकते हैं अभी लगता है बारिस होने वाली है इसलिए हावा जोर से अभी चलना सुरू हो चुका है आप देख सकते हैं के चारओ तरफ के एठीर था पर तो ता फर आप अनॅह ड स्कैंतधा ज। तो इधर आप देख सकते हैं दिवार में सभी तरह का योगा का आसन इधर पेंटिंग किया हुआ है आप देख सकते हैं इधर ये चक्रासन इधर ये बजरासन इधर राधा कृष्ण का एक फोटो भी है पेंटिंग और ये भुजोंगासन तो मंदिर के अंदर वीडियो बनाना अलाउड नहीं है तो इसलिए हम नहीं बना पाए तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब कर देना इस तरह का वीडियो देखने के लिए तो हम जब लोट रहे थे तब रास्ते में एक बहुत बड़ा मंदिर आया प्राचिन मंदिर आप देख सकते हैं हम सचेंगी चले इस प्राचिन मंदिर को घूम कर चले जाते हैं तो बहुत सुन्दर मंदिर और पास में एक नदी भी है आप देख सकते हैं बहुत बड़ा एक बड़ा सा नदी है बहुत बड़ा नदी है उस तरह कि पता से बड़ पास में गरेख सकते हैं कि बहुत बड़ा नदी है प्रुट्ट बड़ा से प्रूम्दा प्राचिन में डिज़ते हैं कितना बड़ा नदी है, आप देख सकते हैं, तो इस नदी का नाम है महा नदी, इसको केते हैं, और इस तरफ भी देखो, इतना बड़ा बड़ा पाहड भी है, आप देख सकते हैं, बहुत सुन्दर मंदिर है, देखिए अधर भी आप देख सकते हैं कुछ बच्चे खेल रहे हैं नदी के बीच में यह पत्थर भी आप देख सकते हैं कितना प्राचिन पत्थर है करीब पांसो छे सो साल का और इस पत्थर को चूना में ही जोड़ा गया है आप देख सकते हैं कितना मजबुत है यह पत्थर प्राचिन पत्थर इट्स ठू ओल्ड इट्स टोटाले अंसेंट टेंपल है यह मंदिर करीब करीब पांसो हजार साल का मंदिर है इट्स पांथाउजंड इयर्स ओल्ड टेंपल उधर आप देख सकते हैं सॉनसेट हो रहा है बढ़िया नजार आप देख सकते हैं कर दो में सुएच सबमारद में सबस्टकों अप्राइग अंसे घड़ में सुआर आप जब लग्राइब अन्सेट करीश्स आपके पांस सुएच इटारे सीर्सका टेख सेख अटेयर आप देख सत्सा रिटावार्वार्ण पांसेखन एटाफ एटब में सकते हैं झाल झाल झाल